सुनना चाहती हूँ जिसे में समस्त लोगों का कल्यार है कथा जो सकल लोग ही तेकार है और सोई पूछन चहस सैल कुमारी और सैल कुमारी अर्थात पारवती में या कौन है तो गोश्वामी जी कहते हैं जेख, जेख, जेगजबदाने सदाने मासा जै गज बड़ा ने खगानन माता जै गज बड़ा ने खगानन माता जगत जननी दा मीनी दूठ गाता तो शानी जी कहते हैं मैया पारवती जी कौन है कहा जगत जननी दा मीनी दूठ गाता संपुर्ण जगत की जननी है मैया पारवती जी और एक मा ही ऐसा है जो सब के कल्यान की बात करती है कहा जाता है कुपुत्रो जाय का कवची दपी कुमाता नभ होती बेता चाहे कुपात्र भी हो जाय लेकिन मा हुमेसा माई होती है और मा के मंता का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता महराज बेता कुपात्र भी हो जाय फिर भी मा के मंता वही रहती है लेकिन महराजी ये कल्यूग है इस कल्यूग में सब मा एक जैसी नहीं होती है और सब बेता भी एक जैसा नहीं होता मैया पारवती जी ने भगवान भोले नाथ से कहा कि प्रभू मैं वो कथा सुनना चाहती हूँ जिसमें सब का कल्यान हो जिस कथा को सुनके सब भौसागर से पार उतर जाएं सबसे पहले भगवान भोले नाथ ने मैया पारवती जी को धन्यवाद दिया और धन्यवाद में क्या कहा कि धण्यद्धान्य धरः च्यकः भॉमादेद धण्यद्धान्य धरः घण्य धरः चसाप मादेद ज्यान की जिए राब, महिया पारवती जी को भगवान भोले नास दो बार भन्नेवाद दे रहे हैं, जो भन्नेवाद किसलिए दिया? क्योंकि महिया पारवती जी समस्त लोगों के कल्यानी की बात करने आई है भगवान से, एक बार पर भगवान भोले नास मया पारवती जी को धन्यवाद लोगों, iddlebr जिए दिया, और दूसरी धन्यवाद दे रहे हैं, भगवान भोले नास मया पारवती जी के माता पिता को». धाण्ये धाण्ये गिराजे कुवादे तुमस्तमाने नई को उपकादे तुमस्तमाने नई को उपकादे भगवान भुले नाच ने कहा थे धन्य है आपके माता पिता धन्य धन्य गिरी राज कुमारी धन्य है वो माता पिता जिन्होंने अपने बेटियों के अंदर ऐसे संसकार जागरित करते हैं संसकार देते हैं आप चाहे संपत्ती कितना भी कमाले महराज लेकिन आपके घर के बच्चों में अगर समस्कार नहीं है तो वो संपति किसी काम के नहीं है और आज कल होता क्या है हम और आप सब बच्चों को सिछा ये देते हैं कि बस अपने आप से मतलब रखो और अपने काम से और किसी से मतलब रखने के जरूरत नहीं है पर ध्यान दीजिएगा कभी वविष्च में और किसी में हमारा और आपका नाम आ जाये तो बच्चे हमसे ही मतलब रखना छोड़ गए और कहें कि आप ही तु बोलते हो कि अपने आप से मतलब रखो और किसी से मत रखना तो कहीं हमारा आपका नमबर ना आ जाए इसलिए अच्छा संसकार देना चाहिए भगवान भुले नाथ ने मैया परवती जी के माता पिता को धन्य बाद दिया कि धन्य है वो माता पिता जिन्होंने इतनी अच्छी संसकार दिया अपने बेटी को और आप लोगोंने कथा सुना होगा नारत जी मारात जम्या परवती जी छोटी थी